Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, आज फाइनली इस वाले वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को। अभी काफ़ी दिनों से आप मुझे मैसेज कर रहे थे कि भैया आप कब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे। So finally here we are, आज से हम लोग हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके फिजिक्स के chapter number 1 electric charges and fields के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। बेसिकली ये जो है आपका फर्स्ट यूनिट का चैप्टर है, चैप्टर नंबर 1 जो आपका यूनिट नंबर 1 के अंदर आता है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर, तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। इसमें से चैप्टर नंबर 1 आज डिस्कस करेंगे, अगले वीडियो में चैप्टर नंबर 2 के बारे में डिस्कशन करेंगे। देखो गाइस, इस वाले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ अपडेट्स बताना चाहता हूँ जो कि मैंने चैनल पे किए हैं, जो कि मैं काफ़ी लंबे टाइम से सोच भी रहा था, जिससे कि चैनल एज वेल एज आप लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो अपडेट्स बता देना चाहता हूँ, इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। हो सकता है थोड़ा वीडियो लंबा हो, बट आप लोगों के साथ मैं सारी चीज़ें शेयर करना चाहता हूँ। अपडेट्स मैंने ये किया है कि सबसे पहली चीज़ तो आज से हम हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं। तो मैंने टारगेट ये रखा है कि अक्टूबर तक के इसको हम ख़त्म कर देंगे, सारे सब्जेक्ट के हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देन उसके बाद जैसे ही सारे सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म हो जाते, इस बार मैं ट्राई ये करूँगा कि मैथ्स के भी आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो अवेलेबल करवाऊँ। इसके बाद मैं हिंदी और इंग्लिश को भी इस साल टैकल करने वाला हूँ, पूरे चैप्टर्स आप लोगों का एक्सप्लेन करूँगा एज वेल एज उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दूंगा। इसके साथ साथ मैं ट्राई कर रहा हूँ इस बार की हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आऊँ, बिकॉज जो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम का क्वेश्चन पेपर तो सेम ही आता है, बस सेम क्वेश्चन को इंग्लिश में और हिंदी में दे दिया जाता है। तो हिंदी मीडियम वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे। जिस तरह से आपको इस वाले वीडियो में सारे क्वेश्चंस इंग्लिश में दिख रहे हैं, अगली वीडियो आप लोगों के हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए होने जा रही है। तो अगर कोई हिंदी मीडियम वाला बच्चा इस वीडियो को देख रहा है तो आपको हिंदी में पूरी शुद्ध हिंदी लैंग्वेज में आप लोगों के यही क्वेश्चन मिलने वाले हैं, बिकॉज क्वेश्चन तो सेम आते हैं, बस लैंग्वेज डिफरेंस होता है। हिंदी मीडियम वालों के लिए भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं दूंगा। एक सेपरेट वीडियो हिंदी मीडियम के लिए रहेगा और एक सेपरेट वीडियो इंग्लिश मीडियम के लिए रहेगा, ठीक है गाइस। इसके साथ साथ मैंने अभी रिसेंटली मेरे चैनल का लोगो चेंज किया है, telegram channel का भी लोगो चेंज किया है, इंस्टाग्राम एक मैंने पेज बनाया है, आप लोगों को स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा होगा। मैं सारी चीज़ें की लिंक दूंगा आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में, telegram channel की और इंस्टाग्राम पेज की भी। प्लीज़ जा करके वहाँ इन्हें फॉलो कीजिए। मैं जितना भी एग्जाम रिलेटेड कंटेंट है और जितना भी स्टडी मटेरियल वगैरह है सब कुछ वहाँ पे पोस्ट करता हूँ। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप टेलीग्राम एज वेल एज इंस्टाग्राम से जुड़ जाइए, ताकि आप लोगों को चैनल के बारे में और डा-, जानकारी मिले और आप लोगों की स्टडी में मैं हेल्प कर पाऊँ। एक और चीज़ कि हम बहुत ही री-, जल्दी अभी फेस कैम वीडियोस पे शिफ्ट करने जा रहे हैं, बिकॉज अभी मुझे भी इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता कि मैं आप लोगों के स्लाइड्स, स्लाइड्स एंड ऑल प्रिपेयर करूँ। तो हम डायरेक्ट फेस कैम वीडियोस के थ्रू आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बाकी की जितनी भी डिटेल एंड नॉलेज है वो प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो ये थे कुछ मेजर अपडेट जो मैंने चैनल पर किए हैं। प्लीज़ गाइज आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को आज से लेकर आखिरी तक ज्वाइन करते हैं तो मैं ये गारंटी देता हूँ कि आप लोगों को बहुत अच्छे परसेंट बनेंगे आप लोगों की बोर्ड एग्जाम में। तो मेक श्योर कि आपने अगर इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ज्वाइन किया तो एंड तक इसके साथ बने रहे। बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को देता हूँ मैं। और आप लोगों को एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, मैं हर वीडियो में स्टार्ट करने से पहले बताता हूँ कि देखो ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस पे दे रहा हूँ। मैंने दो हज़ार बीस में बोर्ड क्लियर किया था, मेरा आप रिजल्ट की फ़ोटो देख सकते हैं, 87% थे। और रिसेंटली मैं एक मेडिकल बीएमएस स्टूडेंट हूँ, तो आप लोगों को मेरे नॉलेज के बेसिस पे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देता हूँ। मुझे एक्सपीरियंस है, मैंने स्कोर किया है, डेफिनेटली आप भी कर सकते हैं। ठीक है गाइस, तो हम शुरू करते हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को। और हम जिस चैप्टर के बारे में बात करने वो है आप लोगों का इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यूनिट का chapter number 1, electric charges and field. सबसे पहले जान लेते हैं ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग इस वाले चैप्टर का कितना वेटेज है। तो इस वाले चैप्टर में आप लोगों को एंटायर यूनिट से 6 नंबर का पूछा जाएगा। ब्लूप्रिंट मैंने पूरी तरह से एक्सप्लेन कर रखी है, आप लोगों ने अगर नहीं देखी है तो वीडियो की लिंक मिल रही है डिस्क्रिप्शन में। ये पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड की है ब्लूप्रिंट की, as well as reduce syllabus की भी, और सारे कुछ जो है एक्सप्लेन भी किया। अगर नहीं देखा है तो जाके आप देख सकते हैं। ब्लूप्रिंट समझना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाली यूनिट से 6 नंबर का पूछा जाएगा, 2 नंबर का एक क्वेश्चन और 3 नंबर का एक क्वेश्चन। ऑब्जेक्टिव मैं अभी छोड़ दे रहा हूँ, ऑब्जेक्टिव के लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें जो जो चैप्टर आप लोगों को ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है उसके सारे ऑब्जेक्टिव भी आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा। इस वाले वीडियो में हम चैप्टर नंबर 1 के 2 नंबर एज वेल एज 3 नंबर के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं आगे और सबसे पहले डिस्कस करते हैं 2 नंबर के क्वेश्चन। तो 2 नंबर के क्वेश्चन में सबसे पहला क्वेश्चन आता है define intensity of electric field. तो क्या होती है इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड? देखो जाइज, जितने भी क्वेश्चन है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछे गए हैं और मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं, इसीलिए यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखे हैं। ये पीडीएफ आप लोगों को मेरे telegram channel पे मिल जाएगी, तो जैसे ही वीडियो अपलोड होता है तो उसके बाद आप लोग telegram channel से इस वाली पीडीएफ को जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको telegram channel को ज्वाइन करना होगा। दूसरा आता है what is an electric dipole. एक इलेक्ट्रिक डायपोल क्या होता है ये आप लोगों को बताना है। 2 नंबर का क्वेश्चन है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को इसको 5 से 6 लाइन में लिख करके ख़त्म करना है। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन आता है write any 4 properties of electric lines of force. तो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स जो होती है उसकी 4 प्रॉपर्टीज़ आप लोगों को लिखना है। आया तो ये क्वेश्चन 2 नंबर के लिए पूछा जा सकता है और बहुत बार पूछा भी गया है बोर्ड एग्जाम में। चौथा क्वेश्चन आता है व्हाट इज़ इलेक्ट्रिक फ्लक्स. ये देखो गाइज, इसको मार्क कर लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से पूछा जा सकता है फ्लक्स के बारे में। What is electric flux, how many types of flux are there. ये क्वेश्चन को आईएमपी मार्क कर लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो बहुत कम क्वेश्चन दे रहा हूँ आप लोगों को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सिलेक्टेड क्वेश्चन है तो इनको अच्छे से करना। पांचवा क्वेश्चन आता है prove that the electric flux passing through a surface parallel to electric field is zero. Recently 2021 में पूछा गया हुआ क्वेश्चन है गाइज, अभी आप लोगों के सीनियर बैच उसी में पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन को मार्क कर लो, इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये 5 क्वेश्चन आए तो 2 नंबर के लिए आप लोगों को पूछे जा सकते हैं। अब बात करें 3 नंबर के लिए, तो 3 नंबर के लिए मुझे लगता है 2 ही क्वेश्चन इस चैप्टर से बन सकते हैं। वो है पहला state Coulomb's inverse square law of electrostatic charges, on this basis define unit charge. तो आप लोगों को इस वाले क्वेश्चन को अच्छे से प्रैक्टिस करना है, थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है, आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं 3 नंबर में। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन आता है राइट गॉस थ्योरम। आप लोगों को यहाँ बस गॉस थ्योरम को लिखना है, उसका जो स्टेटमेंट होता है वो लिखना है और फॉर्मूला लिखना है। यहाँ पे आपको प्रूफ करने नहीं बोला गया है बिकॉज 3 नंबर के लिए आप लोग, आप लोगों से प्रूफ नहीं पूछा जा सकता, वो बहुत ज़्यादा लेंदी है।
ठीक है, तो ये है इस वाले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस पीडीएफ को आप मेरे telegram channel से ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अगर आप लोगों को किसी तरह की कोई क्वेरी है तो इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ आपको मेरी खुद के इंस्टाग्राम आईडी भी मिल जाएगी, तो आपको जो भी क्वेश्चन आप मुझसे वहाँ पूछ सकते हैं। और क्या चेंजेस चाहते हैं और आप क्या डिमांड चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बताइए। ये इस वाले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अगली वीडियो में अगले चैप्टर के डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो होने वाली हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए, जिसमें हम हिंदी में सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिएगा और बने रहिएगा हमारे साथ हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ में। Till then thank you for watching this video. मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।